हाई फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं जो सुबह साढ़े छः बजे ये मैच देखने को मिलेगा आपको Asian Games men T twenty series का, जो कि थाईलैंड वर्सेस मलेशिया के बीच में ये मुकाबला होने वाला है। और इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी शेयर करूंगा, क्योंकि ये मुकाबला सुबह साढ़े छः बजे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको बैटिंग ऑर्डर के साथ सारे डिटेल्स मैं आपको शेयर करूंगा। एक एक मैच दोनों ही टीम ने खेल चुका है, मैं आपको वो भी बताऊंगा कि इसमें बैटिंग ऑर्डर क्या रहा था और इनके पुराने स्टैट्स क्या है, ठीक है। तो ओवरऑल ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा भाइयों। पिच रिपोर्ट के साथ साथ मैं आपको बेस्ट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन भी मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना दोस्तों, पूरी नॉलेज के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और वीडियो अगर आपको पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को एक बार लाइक करके भी हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे ज़रूरी दोस्तों फाइनल टीम के लिए जो है ना हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन कर पाएंगे, यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे ही मोर के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इस प्रकार आपको लिंक मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप का। जैसे लिंक पे क्लिक करोगे दोस्तों नीचे आपको ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ठीक है। एक बार आपको ज्वाइन हो जाना है क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगा आफ्टर टॉस। लाइनअप के बाद अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तो फाइनल टीम आपको इसी ग्रुप में मिलेगा। हाँ, अभी टीम हम लोग बनाएंगे ही, पूरी इन्फॉर्मेशन देखेंगे ही, लेकिन हो सकता है एक दो खिलाड़ी चेंज हो, ठीक है। बाकी नीचे जो आप देख रहे हैं ये ये दोस्तों Backup Channel का लिंक है। चलिए एक बार मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे लेके चलता हूँ। देख सकते हैं यहाँ आपको लाइनअप के बाद सारे अपडेट आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब बिना देरी के दोस्तों हम लोग डिटेल्स की ओर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों टाइमिंग के बारे में, तो आपको पता है चले गया साढ़े छः बजे मुकाबला होगा। और ये जो ग्राउंड रहने वाला है दोस्तों, सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं, ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और ये जो पिच है मतलब डेढ़ सौ के आसपास स्कोर तो बनते हैं, लेकिन दोस्तों थाईलैंड की जो टीम है, आपको एक मैच जो यहाँ पे हुआ है उसके बारे में बताऊँगा, जो कि बहुत मतलब बहुत पुअर बहुत पुअर रिजल्ट दिया हुआ है इन्होंने दोस्तों लास्ट मैच के अंदर, ठीक है। आपको मैं पिच रिपोर्ट बताया कि यहाँ पे डेढ़ सौ के आसपास रन्स आसानी से बनते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा एडवांटेज जो है सेकंड बैट सेकंड बैट्समैन को ही मिलते हैं और स्पिनर्स को सपोर्ट इस ग्राउंड पे ज़्यादा मिलता है, ठीक है। 150 160 के आसपास आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा। बाकी रिपोर्ट देखोगे दोस्तों ऑन पेपर तो 180 प्लस बता रहे हैं। अब देखो थाईलैंड जो कि पहला मुकाबला इन्होंने खेला था एस I N के खिलाफ, 152 का टारगेट दिया 20 ओवर में, लेकिन थाईलैंड के जो टीम है मात्र तिरपन रन तक ही बना पाया और पूरी टीम ऑल आउट हो गया। वहीं अगर आप देखोगे मलेशिया की टीम का रिकॉर्ड जो 160 बनाया, लेकिन एस I N की टीम फिर यहाँ पे सतासी रन पे ही पूरी टीम ऑल आउट हो गया।
तो आप एक चीज़ समझ सकते हैं कि मलेशिया की जो टीम है बहुत पावरफुल है, जो कि एस I N की टीम, जो कि थाईलैंड की टीम को यहाँ पे हराया था, और सिंह मतलब एस I N के जो टीम है इनको फिर जो है मलेशिया की टीम ने उसी तरह हराया है जैसे इन्होंने थाईलैंड की टीम को हराया था। आप एक चीज़ समझ सकते हैं कि मलेशिया की टीम मजबूत है और मेरे हिसाब से देखोगे तो 80 से 90 परसेंट चांस है कि ये मुकाबला मलेशिया की टीम वापस फिर अपने नाम करने वाला है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर समझते हैं। सबसे पहले मलेशिया की टीम का ही रिकॉर्ड देखते हैं। जुबैदी ये टीम के ओपनर बल्लेबाज हैं, जो कि राइट हैंड बल्लेबाज है दोस्तों। पहले मैच के अंदर इन्होंने 10 रन बनाया हुआ है। बाकी टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों तो इनके करियर रिकॉर्ड 181 मैच के अंदर दोस्तों सैंतीस सौ अड़सठ रन बना के छः विकेट्स इनके नाम है। और टी टेन में 24 मैच के अंदर 548, जो कि बहुत मजबूत प्लेयर है दोस्तों और एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है। तो इनको ट्राई करना है अपने टीम के अंदर। शेर अजीज़ जो कि इनके साथ ओपन किया है, इन्होंने 39 रन स्कोर किया हुआ है। और टी ट्वेंटी में 196 मैच के अंदर दोस्तों अंठावन सौ एक रन बना के 104 विकेट्स इनके नाम है। तो मतलब बॉलिंग भी किया हुआ है अपने करियर के अंदर। इस मैच के अंदर बॉलिंग नहीं किया हुआ है, लेकिन दोस्तों याद रखना इनके पुराने रिकॉर्ड्स बहुत बढ़िया है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बॉलिंग में भी। टी टेन में चौंतीस मैच के अंदर 845 रन 28 विकेट्स के साथ। मोहम्मद आमिर अजीज़ जो कि दोस्तों इन्होंने बहुत बढ़िया रिकॉर्ड्स पहले मैच के अंदर 23 रन बना के दो विकेट्स निकाले, तीन ओवर का बॉलिंग किया था और दो विकेट्स निकाले, बहुत अच्छा रिकॉर्ड्स है। टी ट्वेंटी में 124 मैच के अंदर दोस्तों 2121 रन बना के 149 विकेट्स इनके नाम है। और टी टेन में 24 मैच के अंदर 333 रन बना के 12 विकेट्स इनके नाम है। तो स्टैट्स तो काफ़ी तगड़ा है, इनको अगर आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ले सकते हैं। बाकी अहमद फयाज जो कि सेकेंड डाउन पे खेलेंगे, पाँच रन स्कोर किया हुआ है। टी ट्वेंटी में देखेंगे दोस्तों एक सौ छिहत्तर मैच के अंदर 4033 रन 38 विकेट के साथ और टी टेन में 26 मैच के अंदर दोस्तों 596 रन स्कोर किया हुआ है। तो स्टैट्स देखोगे दोस्तों तो इन चारों का बहुत तगड़ा है। हाँ, फिर यहाँ पे वीरनदीप सिंह का नाम आता है जो कि कैप्टनसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। दोस्तों थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आया था, चौवालीस रन स्कोर किया हुआ है और तीन ओवर का गेंदबाजी की, कोई विकेट मिला नहीं, लेकिन बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं क्योंकि इनके पुराने स्टैट्स ही बेहतर है। 194 मैच के अंदर 6937 रन बनाया हुआ है दोस्तों 190 विकेट्स के साथ। टी टेन में देखोगे 22 मैच के अंदर छः सौ चौहत्तर रन 22 विकेट के साथ। तो स्टैट्स तो बहुत तगड़ा है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी इनको ले सकते हैं आप। विजय यूनी जो कि चार नंबर पर खेलने के लिए आया था, एक रन बनाया हुआ है, चार ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट है। बाकी टी ट्वेंटी में एक सौ चौरासी मैच के अंदर ग्यारह सौ चार रन दो सौ सात विकेट्स के साथ। टी टेन में देखोगे अठारह मैच के अंदर इक्यासी रन बना के सोलह विकेट हैं। आप सर्विन का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो 12 मैच के अंदर 181 रन 5 विकेट इनके रिकॉर्ड है। लेकिन इस सीरीज के अंदर काफ़ी लेट बैटिंग करने का मौका इनको मिल रहा है क्योंकि इनसे बेहतर रिकॉर्ड्स ऊपर मैंने आपको खिलाड़ियों का नाम बताया उनका ज़्यादा बेहतर है और इस हिसाब से इनको मतलब आप ड्रॉप करते हुए जा सकते हैं। एनुल का रिकॉर्ड ये विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे, छः नंबर पे खेलने के लिए आया था लास्ट मैच के अंदर, मात्र चार रन बनाए थे। इनका स्टेट्स तो बढ़िया है लेकिन इस सीरीज के अंदर काफ़ी लेट बैटिंग मिल रहा है तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। अनवर रहमान सात नंबर पे खेलने के लिए आया था, बारह रन स्कोर किया हुआ है चार विकेट के साथ। बॉलर है दोस्तों और बॉलिंग बढ़िया करते हैं, 125 मैच के अंदर 149 विकेट इनके नाम है। बैट्समैन मतलब ये एवरेज है, एज ए प्रोफेशनल देखोगे तो बॉलर ही हैं। टी टेन में बाईस मैच के अंदर इकचालीस रन चौदह विकेट के साथ। यहाँ पर अगर आप देखोगे पवनदीप सिंह जो कि चार ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले हैं। टी ट्वेंटी में वन फोर्टी नाइन मैच के अंदर दो सौ पंद्रह रन एक सौ तिरसठ विकेट के साथ और टी टेन में सत्रह मैच के अंदर सात रन बना के बारह विकेट हैं। बाकी यहाँ पे शायदरुल इद्रुस का रिकॉर्ड देखेंगे, इनको ड्रॉप करते हुए जाएंगे, लेकिन टी ट्वेंटी में देखेंगे तो एक सौ तैंतालीस मैच के अंदर सात सौ निन्यानवे रन दोस्तों एक सौ तिरानवे विकेट के साथ है, जो कि बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है। लेकिन पहले मैच के अंदर बॉलिंग नहीं किया है, मे बी इस मैच के अंदर बॉलिंग करने का मौका इनको मिले। बाकी के जो आप चार प्लेयर देख रहे हैं ये बेंचेस में आपको दिखेंगे दोस्तों, और इनके पुराने स्टैट्स आपके सामने हैं जो कि सारे डिटेल्स देख सकते हैं टी टेन टी ट्वेंटी दोनों ही फॉर्मेट का, ठीक है। तो ये मलेशिया के पूरे रिकॉर्ड है दोस्तों। लेकिन अब यहाँ पे देखते हैं थाईलैंड का, जो कि यहाँ पे शरावत का रिकॉर्ड देखेंगे, ये ओपन करने के लिए आ रहे हैं, जो कि पहले मैच के अंदर तो ये खाता भी नहीं खोल पाए। टी ट्वेंटी में छः मैच के अंदर पैंतीस रन बना के दो विकेट इनके करियर रिकॉर्ड है। बाकी यहाँ पे शतवत का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो ये जो है ये पाँच रन बनाए थे पहले मैच के अंदर ओपन करने के लिए जब आए, छः मैच के अंदर साठ रन इनके करियर रिकॉर्ड है। ये दोनों के दोनों ओपनर बल्लेबाज है। युटसक का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलने के लिए आया था, दो रन बनाया हुआ है दोस्तों। बाकी सात मैच के अंदर उन्नीस रन इनके करियर रिकॉर्ड है। नरावेट का रिकॉर्ड देखेंगे, सेकंड डाउन पे खेलने के लिए आया था, जीरो रन स्कोर किया हुआ, लेकिन तीन ओवर का बॉलिंग में कोई विकेट मिला नहीं। ये जो खिलाड़ी है दोस्तों ये टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, चूंकि पहले मैच के अंदर ये नहीं कुछ खास कर पाए, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखा गया है। बाकी इनको ड्रॉप करते हुए जाएंगे, थोड़ा लेट बैटिंग कर रहा है, मतलब मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं। और यहाँ पे नफुन जो कि ये चार नंबर पे खेलने के लिए आया था, सात रन प्लस एक विकेट है, ग्यारह मैच के अंदर सैंतालीस रन बना के तेरह विकेट इनके करियर रिकॉर्ड हैं। बाकी यहाँ पे चंचाई जो कि उन नौ रन बना के चार विकेट निकाले दोस्तों, चार ओवर ये कंफर्म बॉलिंग करेंगे। तैंतालीस मैच के अंदर चार सौ चालीस रन बना के छियालीस विकेट इनके करियर रिकॉर्ड है, जो कि बहुत तगड़ा है दोस्तों। बाकी इनको ड्रॉप करेंगे। लेकिन यहाँ पे फनवत का रिकॉर्ड जो कि चौदह रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। टी ट्वेंटी में देखेंगे तो सत्रह मैच के अंदर एक सौ बासठ रन इनके करियर रिकॉर्ड रहा है। आप यहाँ पे सरवत का रिकॉर्ड, सरवत मलिवान जो कि जीरो रन इनके नाम और बॉलिंग से भी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बाकी खनिस्तान का रिकॉर्ड जो कि यहाँ एक रन बनाया हुआ है, चार ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाले भी है दोस्तों। नफुन जो कि सात रन बना के एक विकेट निकाले, ग्यारह मैच के अंदर सैंतालीस रन बना के तेरह विकेट इनके करियर रिकॉर्ड हैं। बाकी के जो चार पांच प्लेयर देख रहे हैं दोस्तों ये आपको बेंचेस में दिखेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये थाईलैंड और मलेशिया के सारे स्टैट्स आपके सामने है बैटिंग ऑर्डर के साथ, सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हैं इनके पुराने स्टैट्स भी, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूं कि आपको रिकॉर्ड से हेल्प मिला होगा भाइयों। वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों, पूरी मेहनत से दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको स्टैट्स यहाँ पे इकट्ठा करके आपके सामने लेके आया हूँ, करीब दो से तीन घंटा लगा है, तो आप लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। बाकी चलिए अब टीम की ओर आगे बढ़ते हैं।
चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। एस अजीज़, जो कि मलेशिया की टीम के तरफ से ये खिलाड़ी बहुत तगड़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं, तो इनको तो ट्राई करना ही है। अगर आप ग्रैंड लीग में किसी को लेना चाहते हैं इस मैच के अंदर तो थाईलैंड की टीम की तरफ से आप इस खिलाड़ी को ले सकते हैं, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर ओपन करने के लिए आया था दोस्तों, लेकिन सिलेक्शन कम रहेगा तो इनको ट्राई करना है, चूँकि फ्लॉप रहे थे लास्ट मैच में, इस वजह से। बैटिंग से तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई किया, मलेशिया की टीम की तरफ से दो खिलाड़ी हैं और थाईलैंड की टीम की तरफ से एक खिलाड़ी को ट्राई करेंगे। तीनों के तीनों बहुत बेस्ट यहाँ पे बल्लेबाज हैं, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ। ऑलराउंडर से चार ऑलराउंडर, जिसमें से दोस्तों यहाँ पे मलेशिया की टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी और थाईलैंड की टीम की तरफ से एक प्लेयर। ओवरऑल ये चार प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है ऑलराउंडर सेक्शन से। बॉलिंग से तीन बॉलर, जिसमें से पीसिंग और थाईलैंड के एक ही खिलाड़ी को मैंने ट्राई किया हुआ, बाकी एम ए रहमान को मैं ट्राई कर रहा हूँ। ओवरऑल देखोगे तो ये तीन गेंदबाज अगर यहाँ पे अगर आप लेना चाहते हैं इन दोनों को ट्राई कर सकते हैं, दोनों का स्टैट्स भी बढ़िया है, ठीक है। ग्रैंड लीग में तो आप चेंज कर ही सकते हैं। बाकी टीम प्रीव्यू आप देख सकते हैं मेरा, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से काफ़ी बढ़िया पॉइंट्स दिए हैं अभी तक, ठीक है। टीम के टॉप ऑर्डर पे खेल भी रहे हैं। और एक चीज़ मैंने आपको बताया था कि इस मैच के अंदर ना मतलब मलेशिया की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, तो, तो इसी माइंडसेट से मैंने ये टीम क्रिएट किया हुआ है। तो दोस्तों इस टीम को सेव कर लो अभी और लाइनअप का वेट करना, बहुत ज़्यादा संभावना है कि ये, ये फाइनल टीम रहेगा, लेकिन एक दो प्लेयर अगर चेंज होता है लाइनअप में तो फिर टीम आपको अपडेट कर दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। टेलीग्राम ग्रुप से आपको जुड़े रहना है। इस वीडियो के नीचे दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी भाइयों वीडियो को लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करना और चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना दोस्तों। इससे क्या होगा, आने वाले और भी मैचेस हैं, इसी प्रकार वीडियो अपलोड होगा, आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा, इन्फॉर्मेशन मिलेगा। धन्यवाद।